उपायूक थरीकेश मीना की अध्यक्ष्टा में सपताहिक स्मिक्षा पैठक का आयोजन किया गया इसमें जिलस्तर पर सभी प्रशासनिक वो विभाग किया उच अधिकारी उपस्तित रहे। कारियों में तेजी आएगी और एक दूसरे के सहयोग से कारिय निश्पादित हो जाने से इसमें अनावर्शक देरी से भी बचा जा सकेगा। उन्होंने कहा कि लोक निर्मान विभाग वर राज्यस्व विभाग के माध्यम से हमिर पुट्रिला के शहरी वर जयाता भीरवार्ड बाले उन्होंने राज्यस्व अधिकारियों को निर्देश डिये कि वे लोक निर्मान विभाग वर स्थानी निकायों के साथ मिलकर सडकों के किनारे ऐसी स्थलों पर भूमिक का सीमांकन करें और अगर बहां किसी भी तरह का अतिक्रमन पाया जाता है तो उसे तुरंत हटाने के लिए प्रक्रिया आरंब करें उन्होंने नगर परिशद हमिरपुर सहित सभी स्थानी निकायों से भी आगरे किया है कि वे शेहर से रैडी फड़ी के लिए निर्धारित स्थानों के बजाय स्थानी वजार में अतिक्रमन करने बालों के बिरुद आवर्शक कारवाई अमल में लाएं उन्होंने कहा कि नगर परिशद क्षेत्रव आसपास सडकों के किनारे बनी नालिया में निर्भात जल परवास निश्चित बनाए संबंदित विभाग परशाद के मोसम को ध्यान में रखते हुई इस दिशा में एक अभ्यान के रूप में कारे करे उन्होंने सि निश्चित करें उन्होंने कहा कि परशाद के मोसम में पोधार ओपन के लिए बन विभाग अन्य विभागों के साथ मिलकर कारे योजना तयार करे ताकि हरित क्षेत्र को बढ़ाये जा सके और भूमी सरंक्षण की दिशा में भी प्रक्ति हो सके बैटक में सहायक आयक सुनैना शर्मा उकमंडला धिकारी हमिरपुर शशिपाल नेगी बटसर बिशाल चर्मा नादोन दिले राम धिमान सुजानपुर शिवदेप सिंग मुखे चिकित्चा अधिकारी डॉक्टर अर्चना सोनी सहित सभी विभागों के उचाधिकारी उप पूरे परदेशपर में अस्पदालों में मेडिपर्शन एक्ट के लिए डॉक्टर पैन डाउन हर्टाल पर रहे वहीं हमिरपुर में मेडिकल कॉलेज में आज मरीजों को कुछ राहत मिल सके क्योंकि हमिरपुर मेडिकल कॉलेज में पैन डाउन हर्टाल नहीं की गई जिस कारण डॉक्टरों ने सुबह से ही मरीजों के लिए सेवाईं दी, नए मेडिकल कॉलेज होने के चलते पैंडाउन हर्टाल के समय रहते, सूचना नहीं दिये जाने से हर्टाल टाली गई है, जिसे आगामी कल किया जाएगा. हमिरपुर मेडिकल कॉलेज के अशोशियेशन के कारेकारी अध्यक्ष डॉक्टर अविशेक सिंग ने बताय कि नया मेडिकल कॉलेज होने के चलते, समय पर प्रिंसिपल को सूचना नहीं दी जा सकी, जिस कारण एक दिन के लिए पेंडाउन हर्टाल को हमिरपुर मेडिकल किया गया था, जिसे आगामी दिन किया जाएगा, उन्होंने साफ दोर पर कहा कि मुख्यमंत्री से लेकर स्वास्यमंत्री तक केवल मात्र आशवासन ही देने में लगे हुए हैं, लेकिन इस बार डॉ प्रदेश मंडी जिला में महिला डॉक्टर के साथ मारपीट से लेकर घुमार्मी में बीमो के सस्पेंड करने के मामले पर प्रदेश भर्व के डॉक्टरों में रोश पनबा हुआ है, इसी के चलते गद्दिबस भी डॉक्टरों ने ब्लैक टैक लगा कर प्रदर्शन किया पुलिस स्थाना हमिरपुर के खगल में रात को सड़क किनारे खड़ी मीजी स्कूल बस को आपसी रंजिश चलते किसी ने जला दिया, जिला हमिरपुर के गाउं खगल के पास एकांत पिरान स्थान में खड़ी बीस्टार स्कूल की बस नमबर हचपी 67-4205 को अचानक आग लग गई, इस तोरान बस में कोई नहीं था, घटना का पता चलने के बाद बस ट्राइबर के खोश उड़के बस को आग लगाने बाले की पहचान नहीं हो पाई है जानकारी के मताबिक एक नीची स्कूल बस चो ड्राइबर के घर के बाहर खड़ी थी, उसको किसी ने आग लगा दी, जिससे बस पूरी तरह से जलकर राख हो चुकी है जैसे ही सुबा, साड़े पांच बचे ग्रामेडों ने बस से दुआ निकलता देखा तो उन्होंने बस ट्राइबर को सुशना दी, उन्होंने जल्दी से अपनी शमन भाग को आग की जानकारी दी, विवाग ने जल्दी से मोगे पर पहुँचकर बस की आग को आगे जिसे आस पास के साथ लगते घरों का बचाप हो गया, वहीं पुलिस ने घटना की सुशना मिलने के बाद मामला दर्ज कर जान शुरू करती है